Welcome to the GK objective biology channel. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भाई Assam State की जो 85% कोटा है उसमें NEET 2021 में Expected Cut off क्या जाने वाली है। तो पहले हम डिस्कस करेंगे NEET 2020 का। तो मैं बता दूं ये जो मैंने लगा रखी है, ये नंबर लगे हुए हैं, ये फर्स्ट राउंड के हैं और हमें कोशिश करनी चाहिए कि फर्स्ट राउंड में सीट मिल जाए। और नीचे मैंने एक कॉलम ऐड कर दिया कि सेकेंड राउंड के बाद क्लोजिंग क्या थी। तो सेकेंड राउंड में तो भाई जब बच्चे छोड़ेंगे तभी सीट अवेलेबल होंगी और बहुत कम सीटें बचती हैं। तो मेन हमारा क्या है, first round focus. Second round का भी मैंने लगा दिया कि सबसे लोवेस्ट मार्क क्या गया था 2020 में। अब बात कर लेते हैं गुवाहाटी मेडिकल कॉलेज 602 नंबर पे जनरल में। इसके बाद हम बात करेंगे जो तुम्हारा 2021 का एक्सपेक्टेड है और साथ ही साथ जो एक लखीमपुर मेडिकल कॉलेज जो नया वाला ऐड हो रहा है, तो उसके ऐड होने से कट ऑफ जो है, मेरा जो मानना है वो 8 से 10 नंबर कम होने वाले हैं NEET 2021 में। तो पहले हम 20 का डिस्कस कर लेते हैं। ई डब्ल्यू एस में 576 पे मिला था फर्स्ट राउंड में, लोवेस्ट 508 था ये Diphu medical college second round में। 530 ओबीसी एमओबीसी, ठीक है भाई, ये गुवाहाटी मेडिकल कॉलेज की 516 एससी कैटेगरी, 432 एसटीपी, 348 एसटीएच, टीजीएल 374 और पीएच में 139। तो पीएच कैटेगरी में तो डिपेंड करता है कि भाई subject to availability of candidate, अगर कैंडिडेट अच्छे हैं तो ये कट ऑफ बढ़ जाएगी, नहीं तो ये डाउन रहने वाली है। आसाम मेडिकल कॉलेज की बात करूँ तो 574 फर्स्ट राउंड में जनरल की, 551 EWS, OBC MOBC 490, SC category 489, STP 412, STH 312, TGL 377 और पीएच की थी 137। तो यहाँ पे कॉलेज वाइज लगी हुई है, Silchar medical college, Jorhat medical college, ये देख रहे हो category wise, Fakhruddin Ali Ahmed medical college category wise, Tezpur medical college. अब मैं बात कर लेता हूँ भाई दीपू मेडिकल कॉलेज, जहाँ सबसे कम जाती है, तो 540 नंबर पे अलॉट हो गया था फर्स्ट राउंड के अंदर। ईडब्ल्यूएस में 509 पे, ओबीसी एमओबीसी 433, एससी कैटेगरी 436, एसटीपी 354, एसटीएच 269। अब सेकेंड राउंड जब हुआ तो वहां पे जो आखिरी सिलेक्शन हुआ था वो 529 पे हुआ था जनरल कैटेगरी से, 508 ईडब्ल्यूएस से, 424 एमओबीसी ओब्लिक ओबीसी, 430 एससी कैटेगरी, 345 एसटीपी, 264 एसटीएच, 278 टीजीएल और 137 पीएच कैटेगरी में। अब रैंक एनालिसिस करने के बाद देखो 600 से कम नंबर पे रैंक इंप्रूव हुई है, लेकिन 600 से ज्यादा होने पे रैंक थोड़ा सा गड़बड़, मतलब ज्यादा बढ़ गया रैंक। ठीक है भाई, जहां 15,000 आनी थी वहां 18,000 आई है। कहाँ की बात है, 600 से पार। लेकिन आसाम हमारा ऐसा स्टेट है जहां 600 से डाउन जाती है। भाई 600 नंबर बहुत कम बच्चों के आते हैं आसाम के अंदर।
तो अल्टीमेटली मेरा जो मानना है इस बार कम से कम आठ नंबर तो कम कट ऑफ होने वाली है। और लोवेस्ट सिलेक्शन ये जो मैंने लगाई है फर्स्ट राउंड की लगाई है भाई, इसके अंदर नीचे लिखा हुआ है आफ्टर सेकेंड राउंड नीट 2021 में 520 नंबर सेफ माना जा सकता है। और दीपू के बाद इसमें जो है लखीमपुर मेडिकल कॉलेज ऐड होने वाला है, तो उससे भी बहुत बढ़िया कट ऑफ थोड़ी सी डाउन जाने के पूरे पूरे उम्मीद है। 502 नंबर ईडब्ल्यूएस में सेफ कट ऑफ है 2021 के लिए। 418 एमओबीसी ओबीसी कैटेगरी के लिए, 422 एससी कैटेगरी के लिए, 338 एसटीपी, दो सौ उनसठ एसटीएच, 272 टीजीएल और 137। देखो पीएच कैटेगरी में वेरी कर सकती है subject to availability of the candidate. तो गुवाहाटी मेडिकल कॉलेज की बात करूं तो 595 जनरल कैटेगरी फर्स्ट राउंड में अलॉट हो सकता है, 571 ईडब्ल्यूएस, 526 ओबीसी एमओबीसी, 512 एससी कैटेगरी, 430 एसटीपी, 344 एसटीएच, 370 टीजीएल। तो इस बार 600 से नीचे पे क्या हुआ कि रैंक्स दो दो हजार इंप्रूव हुई हैं, तीन तीन हजार इंप्रूव हुई हैं, तो उसके चक्कर से कट ऑफ थोड़ी सी डाउन जाएगी, क्योंकि ऑल इंडिया रैंक तो वेरी नहीं करेगी ना, वेरी क्या करता है नंबर। आसाम मेडिकल कॉलेज तो भाई 570 पे जनरल में फर्स्ट राउंड में मिल सकता है, 547 ईडब्ल्यूएस में, एमओबीसी ओबीसी 487, एससी कैटेगरी चार सौ पिचासी, एसटीपी 409, एसटीएच 308, टीजीएल 372। तो इस तरीके से हर कॉलेज के लिए यहाँ दीपू मेडिकल कॉलेज 528 जनरल में मिल सकता है, 504। और आसाम के अंदर इस बार इस रेंज में बच्चे बहुत ज़्यादा हैं, 540 से 530 के बीच में बच्चे बहुत ज़्यादा हैं आसाम के अंदर, तो कट ऑफ जाहिर सी बात है थोड़ी सी डाउन जाने वाली है। 504 ईडब्ल्यूएस में और 430 एमओबीसी ओबीसी, 431 एससी कैटेगरी और एसटीपी में तीन सौ बावन, एसटीएच में दो सौ चौंसठ। अब सेकेंड राउंड में जो मतलब आफ्टर सेकेंड राउंड जो लोवेस्ट कट ऑफ हो सकती है आसाम स्टेट के लिए 520 नंबर सेफ है, 502 ईडब्ल्यूएस, 418 एमओबीसी ओबीसी, 422 एससी, 338 एसटीपी, दो सौ उनसठ, टू सेवेंटी टू। और लखीमपुर वाला जो मेडिकल कॉलेज है वो बिल्कुल ऐड हो रहा है, हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी कि इस पर NEET Counseling में वो आ रहा है आसाम स्टेट के लिए। तो ये थी भाई नीट 2021 की कट ऑफ एक्सपेक्टेड। तो फटाफट से चैनल को कर लें सब्सक्राइब, जो भी काउंसलिंग रिलेटेड अपडेट होगी फटाफट से चैनल पे लगाई जाएगी। और ऐसे बच्चे जो बिल्कुल बॉर्डर पे हैं तो उनके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उनको एक एक स्टेप मालूम होना चाहिए काउंसलिंग का। तो बॉर्डर पे होने के कारण हो सकता है मॉपअप राउंड तक सीट मिल जाए।